नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. आप देख रहे हैं हमारा चैनल Technology with Vivek, जहां हम मोबाइल और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए काफ़ी सारे वीडियोस लेकर आते रहते हैं। आइए दोस्तों, आज का जो वीडियो लेकर आए हैं, WhatsApp ने कुछ बहुत ज़्यादा रिसेंट अपडेट्स लाना शुरू कर दिए हैं और एक जो बहुत अच्छा अपडेट आया है दोस्तों, जो एक ज़माने में कुछ टाइम पहले कह सकते हैं कि अलग-अलग जो WhatsApp के क्लोन बनकर ऐप स्टोर पर और प्ले स्टोर पर चलते थे, वहाँ से इनका यूज़ करना पड़ता था। और ये जो है अपडेट इतने फास्टली आ रहा है दोस्तों, और इसका एक फ़ायदा ये है क्योंकि मैं पहले आपको वहाँ लेकर चलूँगा जहाँ से ये अपडेट्स आते क्यों हैं और किस तरीके से आ रहे हैं, ये मैं आपको दिखाना चाहूँगा। आप दोस्तों यहाँ पर देखिए, हम पहले यहाँ चलते हैं और ये पहले आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है ऑल, अनरीड और ग्रुप्स। ये अभी-अभी अपडेट आया है, जैसे ही मैं इसको वीडियो को मैंने बनाने का विचार किया था कि मैं आपको तुरंत इसके बारे में बता दूंगा। ये आप देख सकते हैं यहाँ ऑल लिखा है, ये सारे मैसेजेस हैं हमारे। यहाँ अनरीड लिखा है, मैं अनरीड पे क्लिक करूँगा तो जो मैसेज अभी मैंने पढ़े नहीं हैं या मैं पढ़ नहीं पाया हूँ, या जो लोग ये शिकायत करते थे कि अरे वो आपका मैसेज नीचे चला गया होगा, मैं देख नहीं पाया, तो उनके लिए ये अनरीड अलग से आ गया है। और ये ग्रुप आ गए हैं, ये सारे ग्रुप्स आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और कुछ ग्रुप क्योंकि हमारे आर्काइव होंगे, इस कारण से वो जो है यहाँ पर शो नहीं हो रहे हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं, ये इस तरीके से आपको ग्रुप्स दिख रहे हैं, अनरीड मैसेज दिख रहे हैं और ऑल दिख रहा है। अब दोस्तों ये बहुत अच्छा यहाँ पर कैटेगराइजेशन हो गया है, क्योंकि आप ये नीचे जो अपडेट देख रहे थे, यहाँ पर अपडेट्स लिखा है, कम्युनिटीज़ लिखा है, कॉल्स लिखा है। ये आने के बाद काफ़ी सारे यूज़र्स की शिकायत थी कि कुछ समझ में नहीं आ रहा है। ये अपडेट दोस्तों आप कई सारे अकाउंट्स में देखेंगे वहाँ नहीं आएगा, और ऐसे काफ़ी सारे कमेंट आते हैं कि हमारे में शो नहीं हो रहा है, क्योंकि दोस्तों इतना बड़ा डेटा है और इतने ज़्यादा डाउनलोड्स हैं, सब जगह रोल आउट होना, किस व्यक्ति ने कैसी सेटिंग लगा रखी है। मैं आपको एक और अच्छी सेटिंग दिखाता हूँ दोस्तों, जो WhatsApp ने अब ऑटो अपडेट पे कर दी है। आप यहाँ पर आइए, इसके बाद आप सेटिंग्स में चलिए। सेटिंग्स में चलने के बाद आपको यहाँ पर नीचे ड्रैग करना है और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है ऐप अपडेट्स। आप जैसे ही यहाँ क्लिक करेंगे, ये आपको दो ऑप्शन दिख रहे हैं, ऑटो अपडेट WhatsApp. जैसे ही आप वाईफाई पर आएँ तो आप यहाँ पर ऑटो अपडेट लगा सकते हैं और आपको ये नोटिफिकेशन भी देगा अगर आपका नोटिफिकेशन ऑन है, when get notified when updates are available. और दोस्तों ये क्योंकि हम ऑटो अपडेट पे लगा रखा है तो ये यहीं से ऑटो अपडेट हो जाता है दोस्तों। और देखिए अगर मैं इसको बंद कर देता हूँ तो ये अभी एक मैसेज दिखाएगा कि ऑटो अपडेट्स यहाँ से ऑफ है, the Google Play Store may still update your app separately. Google Play Store पर अगर आपका अपडेट आता है और वहाँ पर अगर आपने ओवर वाईफाई की सेटिंग लगा रखी है तो आपको WhatsApp वहाँ से भी अपडेट हो जाएगा। लेकिन अगर आप यहाँ से इसको अपडेट कर देते हैं तो जो भी यहाँ फर्स्ट अपडेट आ रहे हैं दोस्तों, वो इस तरीके से आपको जो है यहाँ दिखाई देंगे। और ये बहुत ज़्यादा अच्छे अपडेट हैं दोस्तों। एक और अभी जो नया WhatsApp का एड ऑन हुआ है मैं आपको बताना चाहूँगा। आप यहाँ पर आइए, सेटिंग्स में आइए। सेटिंग्स में आने के बाद आपको अकाउंट्स पे आना है। अकाउंट्स पे आने के बाद आप ये जो ऑप्शन देख रहे हैं सिक्योरिटी नोटिफिकेशन का, इसको सभी आप लोग ऑन कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि ये देखिए आपको क्या बताता है, ये आपको नोटिफाई करेगा when your security code changes for a contact's phone in an end-to-end encryption chat. If you have multiple devices, this setting must be enabled on each device where you want to get notifications. दोस्तों आप जिस भी डिवाइस पर आपके WhatsApp लॉगिन का नोटिफिकेशन चाहते हैं उसको यहाँ से ऑन करके रखिए। दोस्तों ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेटिंग है और बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है। तो दोस्तों ये कुछ नए अपडेट्स थे WhatsApp के, जो कि मैं आशा करता हूँ कि आपको समझ आए होंगे, पसंद आए होंगे। इस वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और आप अपने WhatsApp को पहले अपडेट कीजिए ताकि आप भी इन सारे अच्छी अच्छी सुविधाओं का लाभ उठा सकें। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. Thank you.